All subjects for basic YouTube channel, जहाँ पर पढ़ सकते हैं आप अपनी सभी किताबें। तो कक्षा पाँच गणित की पुस्तक GINTARA और उसका पाठ आठ दशमलव जोड़ घटाना, यानी कि दशमलव वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना। चलिए देखते हैं कि क्या है इस पाठ में। लेकिन उससे पहले नीचे जो सब्सक्राइब का बटन दिया गया है रेड कलर का, उसको आप दबाकर चैनल से जुड़ जाएँ, जिससे कि जो भी पाठ पढ़ाए जाएँ आप तक पहुँचते रहें समय से। शिक्षक ने श्यामपट्ट पर एक स्थानीय मान तालिका बनाई। श्यामपट्ट पर नौ दो दशमलव संख्याएँ 47.69 तथा 78.36। देखिए पॉइंट के बाद की जो भी संख्याएँ होती हैं वो इसी तरह अलग-अलग पढ़ी जाती, ना कि ढाई में, इकाई में ही पढ़ी जाती, जैसे कि 69 नहीं पढ़ा जाएगा, 69। विनोद तुम श्यामपट्ट पर लिखी पहली संख्या को तालिका में उचित स्थान पर भरो। तो विनोद ने ये संख्या भर दी 47.69। ढाई के स्थान पर चार, इकाई के स्थान पर सात, दसवां के स्थान पर छह तथा सौवां के स्थान पर नौ। अब ये भी समझिए, दशमलव से इधर इकाई ढाई और इधर इसको हम दसवां और सौवां पढ़ते हैं। देखिए इसको ये है दशमलव, इकाई ढाई, और दशमलव के राइट साइड में जैसे भी जाएँगे इसको हम ना इकाई ढाई नहीं, इसको हम दसवां और इसको सौवां, क्योंकि यहाँ पर जो छः है इसका मान है दसवां और दसवां भाग, और इसका मान है सौवां भाग, यानी कि यहाँ पर ये संख्या बड़ी है, ये संख्या छोटी। चलिए आगे देखते हैं। शाबाश फरीद, अब तुम दूसरी संख्या को तालिका में उचित स्थान के अनुसार भरो। ढाई के स्थान पर सात, इकाई के स्थान पर आठ, दसवां के स्थान पर तीन तथा सौवां के स्थान पर छह होगा। बहुत अच्छा सर, 78.36 बड़ी है, 47.69 छोटी है, तो इसमें ये संख्या बड़ी बड़ी जो होती है उसकी तरफ मुंह खुला हुआ होता है और जो छोटी संख्या होती है उसकी तरफ मुंह बंद होता है। ये छोटी-छोटी बातें सीखनी चाहिए, अपनी डायरी में नोट करनी चाहिए। आप वीडियो को पॉज कर पूरा ठीक से पढ़ भी सकते हैं। पह-, मैंने पहले की तरह पहले ढाई अंकों की तुलना की, सात चार से बड़ा आता सात आठ point three seventy eight point three six बड़ी होगी forty seven point six nine से। जी तो अब हमें यहाँ पर छोटी और बड़ी भिन्न की तुलना करनी, उन्हें आरोही व अवरोही क्रम में लिखना है, जैसे असेंडिंग एंड डिसेंडिंग। तो बड़ी छोटी हम इसी तरह पहले हम उनका ढाई का अंक जो भी होगा या सैकड़ा जो भी हो उसको कंपेरिजन करेंगे, उसकी तुलना करेंगे, उसके बाद ढाई, उसके बाद इकाई। अगर वो भी बराबर है तो फिर हम दशमलव के बाद जाएँगे। और याद रखिए कि दशमलव के बाद जो होगा वो उल्टा चलेगा, जैसे कि यहाँ पर जीरो और यहाँ पर फाइव है, तो यहाँ पर कौन सी संख्या बड़ी होगी, तो point zero five, point five zero. देखिए दशमलव के बाद जो लास्ट में जीरो होता है उसका कोई मान नहीं होता।
तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, तो ये जो है ये दसवां होता है, ये सौवां होता है। यहाँ पर ये दसवां, ये सौवां, ये हजारवां, यानी कि जब हज़ार का भाग दिया होगा तब ये दो आया होगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि four point three eight two और यहाँ पर फिफ्टीन, तो ये सबसे पहले यहाँ और यहाँ पर सेवनटीन, तो सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या ये होगी, उसके बाद ये संख्या होगी और उसके बाद ये संख्या है। अब हमको देखना है कि इनमें और इनमें कौन सी बड़ी है। तो देखिए यहाँ पर तीन अंक जरूर लिखें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम यहाँ पर देखेंगे दसवें पे सबसे बड़ा कौन सा है। तो देखिए चार, तो फोर पॉइंट फोर जीरो या फोर पॉइंट फोर कहें, वो संख्या इस संख्या से बड़ी होगी। तो इस तरह हम अब आरोही और अवरोही क्रम में लिख सकते हैं। दी हुई संख्याओं को आरोही क्रम में लिखिए, तो बहुत सरल है। दशमलव संख्याओं का जोड़, अब देखिए यहाँ पॉइंट थ्री यानी कि पूरी भिन्न एक है, एक भाग है उसका पॉइंट थ्री यानी कि तीन हिस्से। ये अगर देखे जाए तो इसके दस टुकड़े किए गए, दस टुकड़ों में तीन टुकड़े, यानी कि दस टुकड़े हैं उसमें से तीन टुकड़े, एक के भी दस टुकड़े किए गए यानी कि एक से कम हो गए सभी टुकड़े, उसमें भी तीन टुकड़े यानी कि पॉइंट थ्री को प्रदर्शित कर रहा है। यहाँ पर छह टुकड़े तो पॉइंट छः को प्रदर्शित कर रहा है, दोनों वृत्त समान आकार के हैं, प्रत्येक के दस बड़ा। अब इनको जोड़ना तो पॉइंट थ्री और पॉइंट छः यानी तीन और छः नौ, तो ये हो जाएगा पॉइंट नौ दशमलव नौ यानी कि जीरो दशमलव नौ। दशमलव के नीचे देखिए हमेशा जोड़ते और घटाते समय याद रखिए हमेशा दशमलव के नीचे ही दशमलव होना चाहिए, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। अब यहाँ पर ये तीनों भिन्न जोड़नी है, दो दशमलव पाँच सात तीन दशमलव चार पाँच। तो याद रखिए कि इकाई दसवां सौवां, दो इकाई है, बाकी पाँच दसवां है, सात सौवां है। तो इकाई के नीचे इकाई, दसवां के नीचे। अब देखिए यहाँ पर जोड़ना है दो दशमलव जीरो छः तीन, पाँच दशमलव चार तीन। तो देखिए हमेशा दशमलव के नीचे दशमलव ही संख्या आएगी, उसके बाद यहाँ पर तीन, यहाँ पर दो। अब यहाँ पर भी हमें कुछ लिखना पड़ेगा जोड़ने के लिए, कुछ नहीं तो यहाँ पर हमको फिर जीरो लिखना पड़ेगा, उसी के बाद इन संख्याओं को हम जोड़ेंगे। ठीक है, इस तरह शून्य बढ़ा लिया था। चित्र में दस बराबर भाग हैं, रंगीन भाग भिन्न के रूप में दशमलव चार, सफेद भाग भिन्न के रूप में यानी कि दशमलव छः, और ये चार और छह भाग जोड़ दिए जाएंगे तो ये पूरा एक बन जाएगा। तो इस तरह हम देख सकते हैं, अगर हम इनका अंतर देखेंगे कि कौन किससे कितना ज़्यादा है तो दशमलव दो यानी कि शून्य दशमलव दो इतना इनका अंतर है। जब दशमलव के पहले कोई अंक ना हो तो हम दशमलव के पहले जीरो लिखते हैं।
तो हमेशा दशमलव के नीचे ही दशमलव लिखते हैं। एक सवाल है, अजय ने जनता मेडिकल से एक दवा खरीदी अठारह दशमलव चार पाँच और दूसरी सत्रह दशमलव आठ पाँच, यानी कि यहाँ में अगर ये सत्रह रुपये हैं तो इनको हम पचासी पैसे भी कह सकते हैं, क्योंकि एक रुपये हमेशा याद रखिए दशमलव के बाद जो भी संख्या होगी उसका मान हमेशा एक से कम होगा, क्योंकि एक से जब कम हुआ तभी दशमलव लगाने की आवश्यकता पड़ी। तो दशमलव आ पैंतालीस पैसे भी कह सकते हैं, पचासी पैसे, इनको जोड़ दिया गया। और इस तरह यहाँ पर एक सवाल है, देखते हैं। आप सवालों को वीडियो को पॉज कर धीरे से पढ़ सकते हैं ठीक से। मैं यहाँ थोड़ा समय अभाव के कारण आपको केवल किताब के बारे में कुछ खास खास बातें समझा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए मध्यान्ह भोजन बना तो यहाँ पर चार दशमलव एक तीन यानी चार रुपये तेरह पैसा कन्वर्जन कास्ट है, और यहाँ पर छः रुपये अठारह पैसे यानी कि छः दशमलव एक आठ। अब दोनों को जोड़ देना है तो दोनों यहाँ पर घटाना है कि कितना कम मिलता है प्राथमिक बच्चे को पूर्व माध्यमिक बच्चे से, तो कम का कितना कम मिलता है कितना ज़्यादा मिलता है, यानी कि मैं अंतर निकाला, अंतर मतलब घटाना, तो घटाएंगे भी उसी तरह दशमलव के नीचे दशमलव, तो यहाँ पर अंतर आया दो दशमलव जीरो पाँच। दशमलव संख्या को व्यवस्थित, मेन बात है, मुख्य बात है व्यवस्थित कर कर लिखना। देखो और बताओ कौन बड़ा, तो यहाँ पर आपको देखना है, कंपैरिजन करना है, कौन बड़ा कौन लिखना है। आरोही क्रम में लिखिए, अवरोही क्रम में लिखिए, जोड़ना है घटाना है। यहाँ पर इस सवाल दिए हैं, प्राथमिक जूनियर में दूध पिलाया गया, कितने लीटर दूध पिलाएगा, तो कुल की बात है जोड़ देना है। यहाँ पर कितनी बाजार की दूरी कितनी है, रमेश के घर से रामपुर बाजार है, उसी रास्ते में दीपक का भी घर, जो रमेश के घर से सात दशमलव दो पाँच किलोमीटर है, दीपक के घर से रामपुर बाजार की दूरी कितनी है, तो यहाँ पर घटा देना है इसको। तो घटाने का भी वही तरीका है, दशमलव के नीचे दशमलव। चलिए मिलते हैं अगले पाठ पर। दशमलव का यहाँ पर दशमलव का जोड़ भाग सीखा, अगले भाग पाठ में सीखेंगे दशमलव का गुणा और भाग। चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो नीचे रेड बटन दिया गया सब्सक्राइब का, क्योंकि यहाँ पर जुड़ जाने के बाद आप अपने सभी पाठ और कविताएं इस यूट्यूब चैनल पर पढ़ सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार।